चाइना देखो एक नास्तिक देश है, कम्युनिस्ट कंट्री है, और जो कम्युनिस्ट होते हैं वो भगवान को नहीं मानते। मार्क्स ने तो ये भी कह दिया था, religion is opium of masses. Religion एक प्रकार का नशा है जनता के लिए, और रिलीजन का नशा करके जनता अपनी सफरिंग को भूल जाती है, अपने दुख को भूल जाती है। तो चाइना में कम्युनिस्ट पार्टी को यह लगता है रिलीजन जो है वो भविष्य में उसके लिए, उसकी अथॉरिटी के लिए एक चैलेंज साबित हो सकता है। दो करोड़ मुस्लिम्स रहते हैं चाइना में आज के समय में, और दो टाइप के मुस्लिम हैं, एक हुई मुस्लिम, एक उइगर मुस्लिम। उइगर मुस्लिम्स का इशू अक्सर हमने डिस्कस किया है, जिंगजियांग रीजन में रहते हैं और वहां पे सेपरेटिस्ट मूवमेंट भी चल रही है चाइना में। कितनी स्ट्रोंग है वो एक अलग इशू है डिबेट का, लेकिन जिंगजियांग मुस्लिम, जिंगजियांग प्रोविंस के बाहर भी मुस्लिम रहते हैं अलग अलग रीजन्स में, जैसे निंजिया रीजन है, गांसू प्रोविंस है, यहां पर भी मुस्लिम रहते हैं। यहां पे जो मुस्लिम रहते हैं वो हुई मुस्लिम्स हैं, और जिंगजियांग रीजन में जो मुस्लिम रहते हैं वो उइगर मुस्लिम हैं। जिंगजियांग रीजन में तो इंस्टेबिलिटी रहती है, बट अब ना ह्यूमन राइट्स वॉच के द्वारा ना एक खुलासा किया गया, चाइना ना जिंगजियांग रीजन के बाहर भी, यानी निंगजिया रीजन और गांसू प्रोविंस में भी ना मस्जिदों को तोड़ रहा है या मस्जिदों का ढांचा बदल रहा है। अपने लोकल संस्कृति के हिसाब से मस्जिदों का ढांचा जो है वो बदला जा रहा है, और सैटेलाइट इमेजेस और पब्लिक डॉक्यूमेंट्स भी ह्यूमन राइट्स वॉच ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा प्रेजेंट किए गए हैं इस सिलसिले में। चाइना की कम्युनिस्ट पार्टी का ऑब्जेक्टिव ये है कि जो नई जनरेशन है ना मुस्लिम्स की चाइना के अंदर, वो रिलीजियस एक्टिविटीज में कम से कम पार्टिसिपेट करें। रिलीजन के, रिलीजन के लिए उनका अट्रैक्शन कम से कम हो, रिलीजन के लिए उनका अट्रैक्शन कम से कम होगा, आने वाली जनरेशन नास्तिक होगी तो उनकी अथॉरिटी के लिए चैलेंज नहीं होगा। वैसे देखो अरब कंट्रीज या फिर यूं कहें OIC, organisation of Islamic cooperation, ये ऑर्गेनाइजेशन मुस्लिम्स के साथ कुछ भी होता है पूरे वर्ल्ड में आवाज उठाती है, लेकिन यहां पे जब चाइना रिलेटेड कोई मैटर, मैटर सामने आता है तो ये ऑर्गेनाइजेशन कुछ भी नहीं बोल पाती और मेजर मुस्लिम कंट्रीज कुछ भी नहीं बोल पाते। तो उनको मुस्लिम्स के ऊपर जो अत्याचार हो रहा है चाइना में उसके खिलाफ आवाज उठानी चाहिए। ये ह्यूमन राइट्स का एक बहुत बड़ा इशू है। हर छोटे से छोटे इशू के ऊपर ओआईसी के द्वारा आवाज उठाई जाती है, लेकिन यहां पे उनका दोगलापन सामने आ रहा है। डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। आज की डेट 28 नवंबर 2023 है। तीन इश्यूज काफी डिटेल से हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले प्राइवेटाइजेशन ऑफ स्पेस सेक्टर से संबंधित अच्छा आर्टिकल है। दूसरा आर्टिकल और भी जबरदस्त है, सुप्रीम कोर्ट के स्ट्रक्चर को रीवैम्प करने की आवश्यकता है। और तीसरे नंबर पे गुरुपंत, गुरुवंत पता नहीं ऐसा ही कुछ नाम है, गुरुपतवंत सिंह पन्नू, इनको मारने की कोशिश की गई इंडिया के द्वारा यूएस की धरती पर, लेकिन इंडिया सफल नहीं हो पाया। यूएस की एजेंसीज ने इस अटेम्प्ट को फोइल कर दिया। ये पूरा का पूरा ना आरोप है, एलिगेशन है यूएस का इंडिया के ऊपर। तो यूएस के एलिगेशन और कनाडा के एलिगेशन सिमिलर, दोनों के बीच में क्या डिफरेंस है, दोनों मामलों में इंडिया की अप्रोच कैसे डिफरेंट रही, ये पूरा आर्टिकल विवेक काटजू के द्वारा लिखा गया है इंडियन एक्सप्रेस में, वो भी हम डिस्कस करेंगे। और आज से देखो एक चीज मैं आप स्टार्ट करना चाहता हूं। एक तो होती है देखो एथिक्स में केस स्टडी, वो बहुत लंबी होती है जिसमें बहुत सारे स्टेक होल्डर्स इन्वॉल्व होते हैं, केस स्टडी को सोल्व करने में समय लगता है। लेकिन आपको केस स्टडी के लिए तैयार करने के लिए एक सिनेरियो देकर आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा और आपको उस क्वेश्चन का आंसर देना है। ये चीज देखो आपको इंटरव्यू में भी हेल्प करेगी। इसके साथ साथ ये चीज ना, क्योंकि एथिकल डायलेमा से संबंधित ये क्वेश्चंस होंगे, तो आपका ना एथिक्स में केस स्टडी वाला पार्ट धीरे धीरे स्ट्रोंग होता जाएगा। तो क्वेश्चन ये है, अब देखो कोई पब्लिक एम्प्लॉय है, मान लीजिए आप पब्लिक एम्प्लॉय हो, आप इरिगेशन डिपार्टमेंट में काम करते हो, तो ना आपके पास एक लोकल पॉलिटिशियन का फोन आया कि ना मेरी साइड का जो खेत है ना वहां पे नहर से पानी छोड़ दीजिए। कायदे से उस लोकल पॉलिटिशियन के खेत के साइड जो नहर जाती है वहां पानी छूटने की बारी नहीं थी, लेकिन उस लोकल पॉलिटिशियन के द्वारा धमकी दी जाती है कि आपने अगर पानी नहीं छोड़ा तो मैं आपकी ट्रांसफर करवा दूंगा, देख लूंगा आपको, आपका नुकसान करवा दूंगा, सस्पेंड करवा दूंगा। ये सारी धमकियां दी जाती हैं आपको उस लोकल पॉलिटिशियन के द्वारा, और बोला जाता है कि मेरे साइड का जो खेत है वहां की साइड नहर जो जाती है वो पानी आप छोड़ दीजिए ताकि मेरे खेतों को पानी मिल सके, लेकिन बारी नहीं है उस लोकल पॉलिटिशियन के खेत की। तो आप बताओ ऐसी सिचुएशन में आप क्या एक्शन लोगे? देखो एक चीज मैं आपको बताना चाहता हूं, एथिक्स में ना लिखने का बहुत स्कोप है। नॉर्मल कोर्स ऑफ एक्शन लगभग सभी को पता होता है कि ऐसी सिचुएशन में क्या एक्शन लेना चाहिए, लेकिन कुछ स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं उस कोर्स ऑफ एक्शन को ना बढ़िया ढंग से लिखते हैं, वैल्यूज को इंक्लूड करते हैं अपनी लैंग्वेज में, तो उनका लिखा हुआ ना बढ़िया लगता है, वेग नहीं लगता। कुछ लोग एक्शन तो वही बताते हैं लेकिन वेग लैंग्वेज होती है, डिटेल्स नहीं होती, वैल्यूज का कोई उल्लेख नहीं होता, इंडियन सर्विस सिविल सर्विस के जो रूल्स हैं उनका उल्लेख नहीं होता, संविधान के आर्टिकल्स का उल्लेख नहीं होता। तो ये चीज मैटर करती है आप लिखते कैसे हो एथिक्स में, खास करके एथिक्स में, एसे में और ऑप्शनल में। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल स्पेस सेक्टर के प्राइवेटाइजेशन से संबंधित है और आप सिलेबस में जीएस पेपर थ्री के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। मतलब क्या है प्राइवेटाइजेशन ऑफ स्पेस सेक्टर का? मतलब है इंडिया में स्पेस इंडस्ट्री को प्राइवेट कंपनीज़ के लिए ओपन करना, एग्ज़ाम्पल के साथ समझते हैं। पहले देखो सिर्फ़ इसरो ही सैटेलाइट्स को बना सकता था, लॉन्च कर सकता था, बट अब प्राइवेटाइजेशन हो गया है स्पेस सेक्टर का, तो इवन प्राइवेट कंपनीज़ भी सैटेलाइट्स को बिल्ड कर सकती हैं, सैटेलाइट्स को लॉन्च कर सकती हैं। अब प्राइवेट कंपनीज़ के पास भी आज़ादी है। मतलब समझ लिया। अब कंटेस्ट की बात करते हैं। कंटेस्ट ये है, डिलोइट कंसल्टेंसी का ये कहना है, हमारे देश में 2021 से लेकर 2022 के बीच में प्राइवेट इन्वेस्टमेंट जो है स्पेस सेक्टर में काफी ज्यादा बढ़ गई, 77 परसेंट पिछले साल के कंपैरिजन में। और इसी पीरियड में 190 नए स्पेस स्टार्टअप्स इंडिया में ओपन हुए, जो कि एक अच्छी खबर है। इंडियन स्पेस टेक सेक्टर को फंडिंग कितनी मिली 2023 में? अभी तक देखो 62 मिलियन डॉलर्स की फंडिंग मिली है इंडिया के स्पेस टेक सेक्टर को, पिछले साल के कंपैरिजन में 60 परसेंट ज्यादा है। अगर देखो इंडिया के स्पेस सेक्टर के पोटेंशियल की बात करें, आज के समय में इंडिया की स्पेस इकोनॉमी ना 6700 करोड़ की है। आप पूछोगे सर ये इंडिया की स्पेस इकोनॉमी से क्या मतलब है? मतलब स्पेस से संबंधित जो भी इकोनॉमिक एक्टिविटीज होती हैं, जैसे रिसर्च मान लीजिए, इनोवेशन मान लीजिए, सैटेलाइट्स को बिल्ड करना मान लीजिए, लॉन्च करना मान लीजिए, स्पेस से संबंधित जो भी इकोनॉमिक एक्टिविटीज होती है ना, वो सब आ जाता है स्पेस इकोनॉमी में। तो इंडिया की स्पेस इकोनॉमी आज के समय में 6700 करोड़ की है और ग्लोबल स्पेस इकोनॉमी का ये सिर्फ 2 परसेंट है। आज के समय में इसरो रेवेन्यू कमा रही है, बल्कि दूसरे देशों की स्पेस एजेंसी के लिए सैटेलाइट्स को लॉन्च करके, जैसे यूरोपियन सैटेलाइट्स को लॉन्च करके इसरो ने कितना पैसा कमाया, 230 से लेकर 240 मिलियन डॉलर्स, और अमेरिकन सैटेलाइट्स को लॉन्च करके इसरो ने कमाया 170 से लेकर 180 मिलियन डॉलर्स। अनुमान देखो ये है 2033 आते आते इंडिया की स्पेस इकोनॉमी पहुँच जाएगी 35,200 करोड़ तक और ग्लोबल स्पेस इकोनॉमी का ये 8 परसेंट होगा। इसके बाद देखो एक और इंपॉर्टेंट डेटा है, स्पेस टेक एनालिटिक्स के अनुसार वर्ल्ड में टोटल जितनी स्पेस टेक कंपनीज है ना, स्पेस टेक कंपनीज मतलब वो कंपनीज जो स्पेस से संबंधित टेक्नोलॉजी को डेवलप करती हैं, जो स्पेस से संबंधित सर्विसेज प्रोवाइड करती हैं, जैसे इलोन मस्क की कंपनी है स्पेस एक्स, जो रॉकेट बिल्ड करती है सैटेलाइट को लॉन्च करने के लिए। तो ये सारी कंपनीज कौन सी हैं? स्पेस टेक कंपनीज। तो वर्ल्ड में टोटल जितनी स्पेस टेक कंपनीज है ना, उनमें से 3.6 परसेंट इंडिया में है, मतलब इंडिया स्पेस टेक कंपनीज के मामले में छठे नंबर पे है। सबसे ऊपर यूएस है, यूएस में 56.4 परसेंट स्पेस टेक कंपनीज हैं, दूसरे नंबर पे यूके है, तीसरे नंबर पे कनाडा, चौथे नंबर पे चाइना, पाँचवें नंबर पे जर्मनी और फिर India. Economic survey of India का ये कहना है 2012 से लेके अभी तक इंडिया में 100 से ज्यादा एक्टिव स्पेस कंपनीज हैं।
नेक्स्ट पॉइंट, देखो सरकार ये भी चाहती है कि बाहर से इन्वेस्टमेंट आए इंडिया के स्पेस सेक्टर में। तो आज के समय में ना 100 परसेंट एफ अलाउड है इंडिया के स्पेस सेक्टर में। मतलब यूके की कोई कंपनी जो है वो इंडिया में आके स्पेस ऑपरेशन चला सकती है, स्पेस मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी इस्टेब्लिश कर सकती है, लेकिन गवर्नमेंट रूट से। गवर्नमेंट रूट से का मतलब ये है कि गवर्नमेंट से परमिशन लेनी पड़ेगी, डिपार्टमेंट से अप्रूवल लेना पड़ेगा, उसके बाद वो अपने आप से खुद ही फैसिलिटी इस्टेब्लिश कर सकती है, ऑपरेशन स्टार्ट कर सकती है। धीरे धीरे सरकार का लक्ष्य ये है ये गवर्नमेंट रूट भी हटाया जाए और एफडीआई और भी इजी हो जाए इंडिया के स्पेस सेक्टर में आना। कुल मिला के देखो इस प्राइवेटाइजेशन ऑफ स्पेस सेक्टर ने के ना काफ़ी सारे फायदे हैं। एक तो देखो प्राइवेट कंपनीज की एंट्री होगी तो इसरो अपने मूल वर्क पे फोकस कर सकेगा। इसरो का मूल वर्क जैसे मतलब जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है रिसर्च, रिसर्च पे फोकस कर सकेगा इसरो, इनोवेशन पे फोकस कर सकेगा। बाकी जो मैनुअल काम है कि सैटेलाइट्स को मैन्युफैक्चर करना, सैटेलाइट्स को बिल्ड करना, ये सब प्राइवेट कंपनीज को सौंपा जा सकेगा। जैसे नासा आज के समय में इलोन मस्क की सहायता लेती है नॉर्मल रूटीन के सैटेलाइट ऑपरेशंस के लिए और खुद फोकस कर रही है रिसर्च और इनोवेशन पर। इसके बाद next point, private space companies आएँगी तो इसका देखो जनता को लाभ मिलेगा, इसका सोशियो इकोनॉमिक इंपैक्ट भी मिलेगा। प्राइवेट कंपनीज आएँगी तो कहीं ना कहीं वो सैटेलाइट कम्युनिकेशन का फायदा उठाना चाहेंगी अलग अलग सेक्टर्स में, और अल्टीमेटली फायदा किसको होगा? जनता को होगा। स्पेस टूरिज्म इंक्रीज होगा, इकोनॉमिक एक्टिविटीज ज़्यादा होंगी, रोजगार मिलेगा, इंडिया एक्सपोर्ट कर सकेगा स्पेस एप्लीकेशंस को, स्पेस सर्विसेज को, इससे हमें फॉरेन रेवेन्यू हासिल होगा फॉरेन करेंसी में, तो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व हमारा मजबूत होगा, तो फायदा ही फायदा है। बट देखो ऐसा नहीं है कि पिक्चर सिर्फ पॉजिटिव ही पॉजिटिव है, कुछ चैलेंजेस भी हैं। जैसे सबसे बड़ा चैलेंज ये है, जितनी इन्वेस्टमेंट, जितनी प्राइवेट इन्वेस्टमेंट आनी चाहिए ना स्पेस सेक्टर में, उतनी नहीं आ रही है। जैसे 2015 में अप्रोक्सीमेटली 129 बिलियन डॉलर्स की वीसी फंडिंग मिली अलग अलग सेक्टर्स को। वीसी फंडिंग मतलब वेंचर कैपिटल वाली जो फंडिंग होती है, सिंपल भाषा में बोलूं, स्टार्टअप्स को इनिशियल फेज में जो इन्वेस्टमेंट मिलती है ना इन्वेस्टर्स से, वो वीसी फंडिंग। तो ना दूसरे सेक्टर्स को जैसे इंटरनेट, डिजिटल मीडिया, हार्डवेयर, इन सेक्टर्स को ज़्यादा वीसी फंडिंग मिली, ज़्यादा इन्वेस्टमेंट मिली, बट स्पेस सेक्टर को आउट ऑफ 129 बिलियन डॉलर्स सिर्फ 2 बिलियन डॉलर्स की इन्वेस्टमेंट मिली, वो भी सिर्फ 44 डील्स में, यानी स्पेस बेस्ड कंपनीज के साथ में अलग अलग इन्वेस्टर्स की 44 डील साइन हुई जिसमें उनको इन्वेस्टमेंट मिली।
अब नेक्स्ट पॉइंट ये है, स्पेस सेक्टर में जो कॉमर्शियल कंपनीज है ना, वो सेल्फ सस्टेनिंग बिजनेस नहीं इस्टेब्लिश कर पा रही हैं। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे 20 साल पहले ये बोला गया था कि कॉमर्शियल सैटेलाइट बिजनेस अब अपने आप में सेल्फ सस्टेनिंग होगा, यानी सैटेलाइट्स को लॉन्च करना, उससे रेवेन्यू कमाना अपने आप प्राइवेट कंपनीज का काम चलता जाएगा। लेकिन ऐसा हो नहीं रहा है, अभी भी गवर्नमेंट के इन्वॉल्वमेंट की आवश्यकता पड़ती है, तो सेल्फ सस्टेनिंग सैटेलाइट बिजनेस नहीं इस्टेब्लिश हो पा रहा है। हालाँकि फ्यूचर में होप है ऐसा हो जाएगा। Next point, insurance companies insurance देने को कई बार राजी नहीं होती है आसानी से। उन्हें लगता है ये स्पेस बेस्ड जो टेक्नोलॉजीज है ना रिलायबल नहीं है, इनको इंश्योरेंस देंगे तो फंस जाएँगे क्योंकि ये सक्सेसफुल नहीं होंगी। नेक्स्ट पॉइंट, अब लास्ट में थोड़ा सा प्रोज एंड कॉन्स अलग से बताए जाते हैं। जैसे स्पेस एक्स कंपनी है इलोन मस्क की, ब्लू ओरिजिन कंपनी किसकी है, जेफ बेजोस की है जो अमेजोन के फाउंडर हैं। अब ये कई सारी कंपनीज हैं, इन्होंने स्पेस सेक्टर को एकदम से रेवोल्यूशनाइज कर दिया है। सैटेलाइट को लॉन्च करने की कॉस्ट काफ़ी कम हो गई है, सैटेलाइट को लॉन्च करना काफ़ी आसान हो गया है। सरकारी कंपनीज बहुत टाइम लेती थी, समय लग जाता था सैटेलाइट को लॉन्च करने में, तब तक सैटेलाइट सर्विसेज प्रोवाइड करता, उसमें भी बहुत टाइम लग जाता था। लेकिन ये प्राइवेट कंपनीज इनोवेशन लेके आई हैं, एडवांस टेक्नोलॉजी लेकर आई हैं। ब्लू ओरिजिन कंपनी है ना जेफ बेजोस की, ये तो स्पेस टूरिज्म प्रोवाइड कर रही है। आपको भी जाना है सिलेक्शन के बाद तो आप बुक कर सकते हो इनकी वेबसाइट पे जाके। ये आपको अर्थ एटमॉस्फेयर के बियॉन्ड लेकर जाएँगे, मतलब स्पेस की सैर करवाएँगे और वापस लेकर आएँगे। नेचुरल रिसोर्सेज, अब बहुत सारे देश ऐसे हैं जो कोशिश कर रहे हैं कि space bodies, for example moon है या मार्स है, यहाँ से जो रिसोर्सेज मिलेंगे उनकी माइनिंग कैसे की जा सकती है, उनको यूज कैसे किया जा सकता है, इस दिशा पे, इस डोमेन पे नजर है विभिन्न देशों की, और विभिन्न देश इसके लिए लीगल फ्रेमवर्क भी बना रहे हैं कैसे अलग-अलग स्पेस बॉडीज के ऊपर जो रिसोर्सेज मौजूद हैं उनको एक्सप्लोर करने के, माइन करने के राइट्स हमारे पास होंगे। इसके लिए लग्जमबर्ग ने लीगल फ्रेमवर्क तैयार किया है। इसके बाद जापान और यूएई ने भी लीगल फ्रेमवर्क तैयार किया है, मतलब एक्शन लिया है स्पेस बॉडीज के ऊपर मौजूद रिसोर्सेज को एक्सप्लोर करने के लिए। कॉन्स की बात करें, रेगुलेशन स्पेस सेक्टर का देखो आसान नहीं है। सैटेलाइट को बिल्ड करना, सैटेलाइट को लॉन्च करना आपको पता है इतना आसान नहीं है और रिस्की भी बहुत है। कल को देखो किसी प्राइवेट कंपनी के द्वारा सैटेलाइट लॉन्च किया, नहीं चला, गिर गया जमीन पर, किसी शहर के ऊपर गिर गया, तो रिस्क बहुत ज़्यादा है। और बहुत सारी प्राइवेट कंपनीज हो गई तो उनका रेगुलेशन भी मुश्किल हो जाएगा।
तो रेगुलेशन में थोड़ा तो दिक्कत है। और इवन प्राइवेट कंपनीज़ को भी यही दिक्कत है कि रेगुलेशन में बहुत समय ले लेती है सरकार। कहने को ओपन कर दिया है स्पेस सेक्टर को, लेकिन एक एक फ़ाइल को अप्रूव करने में बहुत समय लगा दिया जाता है। नेक्स्ट है स्पेसक्राफ्ट एमिशन। अब जैसे जैसे देखो प्राइवेट सैटेलाइट्स, प्राइवेट कंपनीज़ के द्वारा लॉन्च किए गए सैटेलाइट्स की संख्या बढ़ेगी, एमिशन ज़्यादा होगा। और दूसरा देखो संख्या स्पेस में ज़्यादा बढ़ जाएगी सैटेलाइट्स की, तो होगा क्या, ज़्यादा सैटेलाइट्स काम करना बंद कर देंगे, डिसफंक्शन होंगे, तो वो घूमते रहेंगे ऑर्बिट में, डेब्रीज मतलब फंक्शनल सैटेलाइट से टकरा जाएँगे। कहने का मतलब है कचरा बढ़ जाएगा स्पेस में। लास्ट में कुछ और इंपॉर्टेंट सजेशंस दिए जाते हैं। देखो इसरो के पास में इतना इंफ्रास्ट्रक्चर है, इतने सालों की मेहनत है, इतनी टेक्नोलॉजी वो डेवलप कर चुके हैं, तो इसरो को ना हेल्प भी करनी चाहिए प्राइवेट कंपनीज की, जो देश के स्टार्टअप्स हैं उनके लिए अपने दरवाजे खोलने चाहिए कि आइए आप हमारे इंफ्रा का यूज़ कीजिए, हम आपको थोड़ा सिखाते भी हैं। इसके अलावा इसरो को ना ट्रेन करना चाहिए, स्किल प्रोवाइड करनी चाहिए टेक्नीशियंस को, साइंटिफिक असिस्टेंट्स को। इससे वास्तव में हमारे देश में स्पेस रेवोल्यूशन आएगा। सिर्फ प्राइवेट सेक्टर के लिए दरवाजे ओपन करने से काम नहीं चलेगा, प्राइवेट कंपनीज की हेल्प भी करनी पड़ेगी। कंक्लूजन में तो यही कहा जा सकता है कि इंडिया के स्पेस सेक्टर में ना पोटेंशियल बहुत ज़्यादा है, लेकिन दो चीज़ों पे ध्यान देने की आवश्यकता है, इस पोटेंशियल को हम यूज़ कर पाएं, और दूसरा जो फ्रेमवर्क है, रेगुलेशन का फ्रेमवर्क है, वो मजबूत होना चाहिए। ऐसा ना हो कि प्राइवेट कंपनीज आ जाएँ लेकिन रेगुलेशन बिल्कुल लूज हो और फिर वर्ल्ड में इंडिया का नाम खराब हो कि हाँ ये तो अच्छा सर्विस नहीं देते हैं स्पेस सेक्टर में, ऐसा भी नहीं होना चाहिए। चलते हैं आगे। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल सुप्रीम कोर्ट के स्ट्रक्चर को रिवैम्प करने से संबंधित है और आप जीएस पेपर सेकंड के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो सुप्रीम कोर्ट के पास ना तीन प्रकार के मामले जाते हैं, मतलब तीन प्रकार की ज्यूरिडिक्शन सुप्रीम कोर्ट के पास है। सबसे पहले ओरिजिनल ज्यूरिडिक्शन, मतलब ऐसे मामलों की सुनवाई सुप्रीम कोर्ट करता है जो सुप्रीम कोर्ट में ही ओरिजिनेट होते हैं। जैसे देखो सेंटर का किसी स्टेट के साथ विवाद हो गया, दो स्टेट्स के बीच में आपस में विवाद हो गया बॉर्डर को लेके, या फिर दो स्टेट के बीच में पानी के बंटवारे को लेके विवाद हो गया, सेंटर भी इन्वॉल्व है मीडिएशन में, तो ये सारे मामले कहां पर जाएंगे? सीधा जाएंगे सुप्रीम कोर्ट में। इन मामलों में सुप्रीम कोर्ट की ओरिजिनल ज्यूरिडिक्शन है क्योंकि डायरेक्टली सुप्रीम कोर्ट में आते हैं ये मामले। उसके बाद नेक्स्ट है एपिलेट ज्यूरिडिक्शन। लोअर कोर्ट में वर्डिक्ट आ जाता है, जैसे हाई कोर्ट ने किसी मामले में वर्डिक्ट दिया, किसी को फांसी की सजा दे दी, तो उसके बाद वो अपील फाइल कर सकता है सुप्रीम कोर्ट में, तो अपीलेट ज्यूरिडिक्शन भी है सुप्रीम कोर्ट के पास। और तीसरे नंबर पे है एडवाइजरी। प्रेसिडेंट जो है वो संविधान संबंधित मैटर्स पर सुप्रीम कोर्ट की राय मांग सकते हैं, तो ये होगी सुप्रीम कोर्ट की एडवाइजरी ज्यूरिडिक्शन। आप यहाँ पे एग्जांपल्स दे, देख सकते हो।
ओरिजिनल जुरिडिक्शन मतलब resolving disputes between state, between two states या फिर centre and state. Appellate jurisdiction मतलब लोअर कोर्ट्स के जजमेंट्स के अगेंस्ट अपील की सुनवाई करना। एडवाइजरी जुरिडिक्शन मतलब प्रेसिडेंट जब ओपिनियन मांगते हैं, लीगल एडवाइस मांगते हैं सुप्रीम कोर्ट से, तो सुप्रीम कोर्ट एडवाइस देता है, वो होती है एडवाइजरी जुरिडिक्शन। अब देखो, आप ध्यान से सुनिए, जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया होते हैं ना, वो मास्टर ऑफ रोस्टर होते हैं। यानी सुप्रीम कोर्ट के पास अलग-अलग मामले जाते हैं ना, तो ये chief justice of India decide करते हैं कौन सी बेंच के पास में कौन सा केस जाएगा। आमतौर पे होता क्या है, जो अपील रिलेटेड मैटर्स होते हैं ना लोअर कोर्ट की जजमेंट के अगेंस्ट, उनकी सुनवाई की जाती है डिवीजन बेंच के द्वारा जिसमें दो जजेस होते हैं, या फुल बेंच के द्वारा जिसमें तीन जजेस होते हैं। और जो कॉन्स्टिट्यूशन रिलेटेड मैटर्स होते हैं ना, संविधान रिलेटेड मैटर्स, उसमें देखो मिनिमम तो उस बेंच में पाँच जजेस होते हैं, लेकिन उसके अलावा सात जजेस की बेंच हो सकती है, इवन नौ जजेस की बेंच हो सकती है, ग्यारह जजेस की बेंच हो सकती है। मिनिमम पाँच जजेस होने चाहिए अगर कोई बेंच संविधान रिलेटेड मैटर्स की सुनवाई करती है तो। अब एक आर्टिकल देखिए, आर्टिकल 145 सेक्शन 3। इस आर्टिकल में साफ तौर पे लिखा गया है कि जब कॉन्स्टिट्यूशन बेंच सेटअप की जाती है ना, तो मिनिमम पाँच जजेस होने चाहिए उस केस का फैसला करने के लिए। इसके अलावा आर्टिकल 43 संविधान का राष्ट्रपति को आज़ादी देता है कि वो कोर्ट से कंसल्ट कर सकते हैं संविधान रिलेटेड या इंपॉर्टेंट लॉ रिलेटेड मैटर्स पर। राइटर का पॉइंट देखो यहाँ पर यह है, सुप्रीम कोर्ट ना काफी बार बहुत घटिया घटिया मामलों को भी एंटरटेन कर लेती है जिनका कोई सर पैर नहीं है। जैसे एक मामला आया सुप्रीम कोर्ट के पास जिसमें पिटिशनर ने कहा कुरान से कोई पैसेज जो है, कुछ टेक्स्ट डिलीट किया जाए। अब यह मामला भी सुप्रीम कोर्ट ने एंटरटेन किया। इवन कई बार और भी ज्यादा ऐसे ऐसे मामलों को सुप्रीम कोर्ट एंटरटेन कर लेती है जो नहीं करने चाहिए कायदे से। इसी वजह से सुप्रीम कोर्ट में ना केसेस की संख्या बढ़ती जा रही है। सुप्रीम कोर्ट में आज के समय में चौंतीस जजेस हैं, केसेस की संख्या बढ़ के हो गई है ऑलमोस्ट अस्सी हजार। केसेस की पेंडेंसी बढ़ती जा रही है, इसलिए सुप्रीम कोर्ट के स्ट्रक्चर में रिवैम्प की आवश्यकता है। Chief justice of India D Y Chandrachud ने हाल ही में बोला, मेरी इंटेंशन ये है कि ना एक परमानेंट कॉन्स्टिट्यूशन बेंच क्रिएट की जाए जो सिर्फ संविधान संबंधित मामलों को ही सुनवाई करे। ये सुप्रीम कोर्ट का परमानेंट फीचर होना चाहिए।
वैसे देखो, मार्च 1984 में tenth law commission of India ने यह प्रपोज किया था कि सुप्रीम कोर्ट को ना दो डिवीजन्स में डिवाइड कर दिया जाए, एक डिवीजन कॉन्स्टिट्यूशनल डिवीजन और दूसरा लीगल डिवीजन। प्रपोजल यह था कि कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ को डील किया जाएगा सिर्फ कॉन्स्टिट्यूशनल डिवीजन के द्वारा और बाकी जो मामले हैं वो लीगल डिवीजन के पास जाएंगे। इवन इलेवेंथ लॉ कमीशन ने भी यही प्रपोज किया 1988 में कि सुप्रीम कोर्ट को दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया जाए ताकि जस्टिस डिलीवर करना और भी ज़्यादा आसान हो जाए और गरीब लोग भी जस्टिस को डिलीवर कर, एक्सेस कर पाएं। आप बोलोगे सर कैसे, इसमें गरीब गरीब लोगों का एंगल कैसे आ गया? देखो गरीब लोगों का एंगल इसलिए आ गया क्योंकि ना अभी सुप्रीम कोर्ट में ना ज्यादा मामले पता है अपील के कौन से हाई कोर्ट से आते हैं, जो आसपास की हाई कोर्ट हैं, Punjab and Haryana high court, Allahabad high court, Delhi high court, इन्हीं से ज्यादा अपील के मामले सुप्रीम कोर्ट में आते हैं। देश के दूर दराज के एरियाज में जो हाई कोर्ट्स के वर्डिक्ट्स हैं ना, जैसे पटना हाई कोर्ट है या फिर साउथ इंडिया में जो हाई कोर्ट्स हैं, मद्रास हाई कोर्ट जिन्होंने वर्डिक्ट दिया, वो कम जाते हैं अपील के तौर पे सुप्रीम कोर्ट में। क्यों? क्योंकि देखो तमिलनाडु दूर है। अब किसी गरीब आदमी का जो मामला है रिजेक्ट कर दिया गया मद्रास हाई कोर्ट के द्वारा, तो वो सुप्रीम कोर्ट में जाएगा, उसको पैसे चाहिए। एक बार के लिए दिल्ली में ट्रेवल करने की कॉस्ट इतनी ज्यादा है। बट चूंकि Punjab and Haryana high court, Delhi high court, Allahabad high court ये नजदीक हैं दिल्ली के, इसलिए इन हाई कोर्ट्स के जो जजमेंट्स हैं ना उनके खिलाफ अपील ज्यादा आती है सुप्रीम कोर्ट में। दूर दराज के एरियाज के जो लोग हैं वो हाई कोर्ट के जजमेंट के अगेंस्ट नहीं अपील फाइल कर पाते, उनके पास कई बार नहीं पैसा होता, टाइम भी नहीं होता उतना। तो ना Bihar legal support society versus chief chief justice of India 1986 का केस, इसमें सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा था एक नेशनल कोर्ट ऑफ अपील होनी चाहिए, नेशनल कोर्ट ऑफ अपील जो सिर्फ अपील सुनने का काम करे, जो बाकी कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर्स पर सुनवाई ना करे। इस नेशनल कोर्ट ऑफ अपील का काम हो सिर्फ और सिर्फ अपील सुनना, और सुप्रीम कोर्ट को काम दिया दे दिया जाए लॉ रिलेटेड मैटर्स हैं या फिर संविधान रिलेटेड मैटर्स हैं उनकी सुनवाई करना। समझ रहे हो? इस केस में सुप्रीम कोर्ट ने कहा था अलग से एक अपील की कोर्ट बना दो, मतलब हाई कोर्ट के जजमेंट के बाद मामला जाएगा नेशनल कोर्ट ऑफ अपील में, और सुप्रीम कोर्ट के पास कौन से मामले जाएंगे? सिर्फ संविधान और लॉ रिलेटेड मैटर्स जाएंगे सुप्रीम कोर्ट के पास। दो सौ उनतीसवां लॉ कमीशन रिपोर्ट जो 2009 में आया, इस लॉ कमीशन की रिपोर्ट में यह कहा गया कि चार रीजनल ब्रांच स्टैब्लिश कर दो सुप्रीम कोर्ट की, एक दिल्ली में तो चलो है ही है, चेन्नई में भी, हैदराबाद में भी, कोलकाता में भी, मुंबई में भी, ताकि ये जो ब्रांचेस हैं नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल इश्यूज की सुनवाई कर सकें, अपील रिलेटेड मैटर्स है ना उनकी सुनवाई देश के अलग अलग एरियाज में भी हो सके।
और जो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच है वो सिर्फ़ दिल्ली में बैठे। ये भी सही सजेशन था, लेकिन फॉलो कुछ नहीं हुआ। तो राइटर ये कहते हैं, अब देखो टाइम आ चुका है कि सुप्रीम कोर्ट ना बस ये नॉर्मल जो अपील रिलेटेड मैटर्स है ना, इनमें ही फंस के रह जाती हैं और जो इंपॉर्टेंट कॉन्स्टिट्यूशनल रिलेटेड मैटर्स हैं, उन पे सुप्रीम कोर्ट सुनवाई नहीं कर पाती। शुरुआत में ना हमारे देश में तीन सुप्रीम कोर्ट हुआ करती थी, एक बॉम्बे में, एक कलकत्ता में, एक मद्रास में। फिर 1861 में एक एक्ट आया, इंडियन हाई कोर्ट्स एक्ट। इस एक्ट ने ना Bombay supreme court, Calcutta supreme court, Madras supreme court, इन सब का नाम बदल के हाई कोर्ट कर दिया। Bombay high court, Calcutta high court, Madras high court कर दिया। बाद में फिर गवर्नमेंट ऑफ़ इंडिया एक्ट 1935 में federal court of India establish करने का प्रोविज़न किया गया था। ये एक एपिलेट बॉडी होगी प्राइवेट काउंसिल्स और हाई कोर्ट्स के लिए। फाइनली इंडिया ने संविधान अडोप्ट किया 1949 में और सुप्रीम कोर्ट हम जैसा कि जानते हैं 28 जनवरी 1950 को बनाया गया संविधान के आर्टिकल 124 के अंतर्गत, मतलब संविधान आने के दो दिनों के बाद। संविधान के आर्टिकल 130 में लिखा हुआ है, सुप्रीम कोर्ट बैठेगी दिल्ली में या फिर अदर प्लेसेस में, जैसा कि chief justice of India decide कर सकते हैं प्रेसिडेंट की अप्रूवल के बाद फ्रॉम टाइम टू टाइम। तो शुरुआत में डिसाइड किया गया कि सुप्रीम कोर्ट सिर्फ़ दिल्ली में बैठेगी, बट अब शायद टाइम आ गया है कि सुप्रीम कोर्ट की ब्रांचेज ओपन की जाएँ देश के अलग अलग हिस्सों में, ताकि जो गरीब लोग हैं वो भी जस्टिस को एक्सेस कर पाएँ। फिर कुछ और इंफॉर्मेशन दी जाती है, जैसे शुरुआत में जब सुप्रीम कोर्ट बनी थी ना तो आठ जज थे including chief justice of India. धीरे धीरे काम का बोझ बढ़ता गया तो संख्या भी इंक्रीज होती गई। 1956 में जजेस की संख्या 11 हो गई, 1960 में 14, 1978 में 18, 1986 में 26, 2009 में 31 और 2019 में बढ़ के संख्या हो गई 34। आज सुप्रीम कोर्ट में ना पूरे साल में संविधान से संबंधित ना आठ से दस डिसीजंस लिए जाते हैं, जिसमें पाँच या फिर पाँच से अधिक अधिक जजेस की बेंच बैठती है। मेन रूप से तो देखो सुप्रीम कोर्ट एक अपील कोर्ट बन के रह गई है। बाकी संविधान रिलेटेड मैटर्स की सुनवाई जैसा पहले भी बताया गया ना के बराबर होती है। पूरे साल में आठ दस वर्डिक्ट तो और भी कम आते हैं। तो कंक्लूजन यही है कि सुप्रीम कोर्ट का काम जो है डिवाइड किया जा सकता है। फाइनल कोर्ट ऑफ़ अपील एक काम और परमानेंट कॉन्स्टिट्यूशन बेंच दूसरा काम। जो परमानेंट कॉन्स्टिट्यूशन बेंच है ना, ये सिर्फ़ संविधान रिलेटेड मैटर्स की सुनवाई करें, इस परमानेंट बेंच के पास में अपील रिलेटेड मैटर्स ना जाएँ। तो इससे फ़ायदा ये होगा, ज़्यादा संविधान रिलेटेड मैटर्स की सुनवाई की जा सकेगी सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, जो कि एक इंपॉर्टेंट काम है, मतलब बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट काम है। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया, चलते हैं आगे। इसके बाद देखो इंडियन एक्सप्रेस में आज एक आर्टिकल पब्लिश हुआ है। इंडिया के सामने एक बड़ा डिप्लोमेट चैलेंज है। विवेक काटजू ने यह आर्टिकल लिखा है, रिटायर्ड एम्बेसडर हैं, मतलब former ambassador, retired Indian foreign service के ऑफिसर। देखो आपको याद होगा जून में क्या हुआ था, हरदीप सिंह निज्जर कनाडा में एक खालिस्तानी सपोर्टर, इनकी हत्या हुई थी और कनाडा के प्राइम मिनिस्टर ने पार्लियामेंट में खड़े होकर आरोप लगा दिया इंडिया के ऊपर। बाद में एक बहुत बड़ा डिप्लोमेटिक क्राइसिस पैदा हो गया इंडिया और कनाडा के बीच में, रिलेशन बहुत ज़्यादा खराब हो गए। इंडिया ने इस एलिगेशन के आरोप में कहा कि ये जो एलिगेशन है एब्सर्ड है, रिडिकुलस है। कनाडा ने इसके बाद आज तक कोई एविडेंस इंडिया के साथ शेयर भी नहीं किया। लेकिन देखो एक सिमिलर मामला सामने आया यूएस के साथ भी। एक और खालिस्तानी सपोर्टर गुरुपतवंत सिंह पन्नू, आपने इनका नाम सुना भी होगा। यूएस की एजेंसी हाल ही में ना फाइनेंशियल टाइम्स में एक रिपोर्ट छपी कि ना इंडिया लिंक्ड एजेंसीज ने यूएस की धरती पर पन्नू को मारने की योजना बनाई थी, लेकिन यूएस की एजेंसीज ने वो फोइल कर दी, उसे रोक दिया। बाद में यूएस ने हाईएस्ट लेवल पर यह चीज इंडिया के साथ शेयर की थी कि देखो आप ऐसा मत कीजिए हमारी सोइल पर आकर। हाईएस्ट लेवल पर यूएस ने बताया कि यह होने वाला था और हमने इसे रोक दिया है। और देखो यूएस के ना इसके, इससे संबंधित एविडेंस भी हैं, मतलब थोड़े ज़्यादा एविडेंस है। कनाडा के पास तो कुछ भी नहीं था, कनाडा के पास तो सिर्फ इंटेलिजेंस थी, लेकिन यूएसए के पास पन्नू को मारने की योजना से संबंधित कुछ एविडेंस थे जो न्यूयॉर्क की एक कोर्ट में शेयर किए गए, जिनको पब्लिक में डिस्क्लोज नहीं किया जा सकता, क्योंकि होता क्या है कई बार ना किसी देश की सरकार ये बताना नहीं चाहती हमने कैसे इंटेलिजेंस, कैसे सबूत इकट्ठा किए, हमारे सबूत जुटाने का तरीका क्या था। तो जब ये नहीं करना चाहती ना सरकार, तो बस कोर्ट में फाइल कर देती है जिसे पब्लिकली डिस्क्लोज नहीं किया जा सकता। तो जब फाइनेंशियल टाइम्स में ये रिपोर्ट छपी ना, व्हाइट हाउस के एक ऑफिशियल ने इसकी पुष्टि भी की, बोला कि हाँ ये रिपोर्ट सही है, हमने हाईएस्ट लेवल पर इंडिया से एंगेज किया था कि आप ये सब मत कीजिए हमारी सोइल पर आकर, और इंडिया की सरकार ने जवाब दिया था कि हम इन्वेस्टिगेट करेंगे इस मामले में। देखो दोनों केसेस में ना इंडिया की अप्रोच अलग रही। जहां जब कनाडा ने आरोप लगाया तो इंडिया ने एकदम से एब्सर्ड कह के ठुकरा दी कनाडा के एलिगेशन, लेकिन यूएसए ने प्राइवेटली जब आरोप लगाया तो इंडिया ने कहा कि हम इन्वेस्टिगेट करते हैं। अप्रोच अलग होने का रीजन ये था, यूएस देखो ज़्यादा सीरियस कंट्री है कनाडा से, यूएस के साथ हमारे रिश्ते मैटर करते हैं, हमें यूएस की आवश्यकता है, और यूएस ने भी डिग्निफाइड ढंग से इंडिया को बताया, ऐसा नहीं कि पब्लिक में डिस्क्लोज कर दिया एकदम से, हाईएस्ट लेवल पे इंडिया को बताया गया और सीक्रेटली बताया गया। यूएस को भी पता है कि पब्लिकली इंडिया को ह्यूमिलिएट करके, मतलब इंडिया की छवि खराब करके कुछ हासिल नहीं होगा, तो दोनों केसेस में ना इंडिया की अप्रोच अलग अलग रही। बट देखो, बात यह है, ये जो वेस्टर्न कंट्रीज़ है ना, चाहे यूएस हो या फिर कनाडा हो, ये जब इनके इंटरेस्ट की बात आती है ना तो दूसरे देश में जाके भी इंटरवेंशन करते हैं। जैसे यूएस ने अफ़गानिस्तान में इंटरवेंशन किया, इराक में किया, लेकिन जब दूसरे देशों के इंटरेस्ट की बात आती है ना, फिर ये इस प्रकार के काम करते हैं ना, ये लोग जो कर रहे हैं खालिस्तानी, जो freedom of speech and expression है, हम उनके खिलाफ कार्रवाई नहीं कर सकते, हम उनको नहीं पकड़ सकते। फिर वेस्टर्न कंट्रीज़ को लिबर्टी याद आती है, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन याद आती है, ये सारी चीज़ें याद आती हैं। जब खुद का मामला हो तो तो दूसरे देश में जाके उस देश को तबाह करके आ जाएँगे। इराक को तबाह कर दिया, अफगानिस्तान को तबाह कर दिया, क्योंकि इनके इंटरेस्ट इन्वॉल्व थे। जब हमारे इंटरेस्ट इन्वॉल्व हैं तो फिर ये पन्नू को भी बचाएँगे, निज्जर को भी बचाएँगे। तो राइटर कहते हैं देखो इंटरनेशनल रिलेशन में ना हर कोई अपना अपना इंटरेस्ट देखता है और इंडिया को भी अपने ही इंटरेस्ट देखने पड़ेंगे। अगर विदेशी धरती पर खालिस्तानी एक्टिविटीज होती हैं, उसे रोकना इंडियन इंटेलिजेंस एजेंसीज का काम है, लेकिन थोड़ा सोच समझ के काम करना होगा। अगर इसमें इंडिया की इन्वॉल्वमेंट सामने आती है तो फिर देखो इसके रिपरकशंस होते हैं। इंटरनेशनल लेवल पे इंडिया की छवि खराब होती है, दो देश के बीच में रिश्ते खराब होते हैं। तो इंडिया को ये जो चैलेंज है ना, बहुत बारीकी से निपटना पड़ेगा कि विदेशी धरती पर खालिस्तानी एक्टिविटीज भी ना हो और इंडिया की छवि भी खराब ना हो। यूएस और कनाडा के मामले में इंडिया के एक फॉरेन सर्विस के बड़े ऑफिशियल ने बोला कि देखो यूएस ने जो हमें सबूत दिए ना, वो सरकार से संबंधित नहीं थे, वो टेररिस्ट, गैंगस्टर, इन सब के बीच में नेक्सस से संबंधित कुछ चीजें थी, वो प्राइवेट इंडिविजुअल्स हैं, इसमें सरकार का रोल नहीं था, फिर भी हम इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं। और कनाडा के मामले में तो इंडिया के हायर ऑफिशियल ने बोला कि उन्होंने तो कभी कोई सबूत दिए ही नहीं, मतलब वो तो सिर्फ क्रेडिबल एलिगेशन की बात करते हैं, उन्होंने कभी कोई सबूत नहीं रखे। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया डिप्लोमेट चैलेंज से संबंधित।